हेलो एवरीवन, आज हम AGRA UNIVERSITY के BEd 2nd year के सेकंड पेपर अधिगम के लिए आकलन यानी कि असेसमेंट फॉर लर्निंग के एक महत्वपूर्ण प्रश्न पर चर्चा करेंगे। प्रश्न है हमारा, बुद्धि क्या है, बुद्धि का मापन किस प्रकार से किया जा सकता है और बुद्धि परीक्षणों की शिक्षा के क्षेत्र में क्या उपयोगिता है, समझाइए। तो हमारे जो प्रमुख बिंदु हैं वो हैं एक भूमिका, दूसरा बुद्धि का अर्थ, बुद्धि की परिभाषा, बुद्धि के प्रकार, बुद्धि का मापन और बुद्धि परीक्षणों की शिक्षा के क्षेत्र में उपयोगिता। तो फर्स्ट हेडिंग है हमारी भूमिका। तो केवल शिक्षा में ही नहीं अपितु सामाजिक तथा भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में बुद्धि और उसके मापन का विशेष महत्व है। यानी कि ऐसा नहीं है कि आपको शिक्षा प्राप्त करनी है इसीलिए आपको बुद्धिमान होना या आपके अंदर बुद्धि होना ज़रूरी है, बल्कि इस समाज में रहने के लिए और अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए भी हमें बुद्धि की आवश्यकता होती है। तो किसी भी कार्य को सरलता और प्रत्येक स्थिति में कर लेना बुद्धिमानी का प्रतीक माना जाता है। उसके बाद हमारा आता है बुद्धि का अर्थ। तो बुद्धि क्या है, इस प्रश्न का एक उत्तर नहीं है। यानी कि आज तक मनोवैज्ञानिक ये नहीं पता कर पाए कि बुद्धि की कोई एक परिभाषा क्या होगी, तो इसलिए इस प्रश्न का उत्तर देना कठिन है। बुद्धि के स्वरूप के विषय में सभी विद्वानों की अपनी अपनी धारणाएँ हैं। कोई एक परिभाषा बुद्धि की नहीं है, बल्कि अल, अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने अपने हिसाब से अलग-अलग परिभाषाएँ दी हैं। तो सन 1923 में विश्व के मनोवैज्ञानिकों की अंतर्राष्ट्रीय परिषद अमेरिका में हुई। तो सबसे पहले 1923 में अमेरिका में एक बैठक हुई। उसमें क्या हुआ कि वह बुद्धि के बारे में कोई ठोस निष्कर्ष नहीं निकाल सके, यानी कि वो बुद्धि के अर्थ के बारे में, उसकी परिभाषा के बारे में कोई एक निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सके। रॉस के अनुसार वे यह निश्चित नहीं कर सके कि बुद्धि में स्मृति या कल्पना या भाषा या गामक योग्यता या संवेदना सम्मिलित हैं या नहीं। रॉस का कहना था कि जब ये परिषद हुई तो वे इस परिषद में ये नहीं पता कर पाए या वो ये डिसाइड नहीं कर पाए कि जो बुद्धि है, बुद्धि के अंदर हम मेमोरी है या हमारी जो कल्पना शक्ति है या हमारी जो मोटर स्किल है, कार्य करने की जो क्षमताएँ हैं, उसको हम बुद्धि की परिभाषा में शामिल करें या नहीं। उसके बाद हमारी आती हैं बुद्धि की परिभाषाएँ। तो फ्रीमैन फ्रीमैन ने क्या किया कि जो अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने जो परिभाषाएँ दी थी उन्होंने उनका विश्लेषणात्मक अध्ययन किया और उनका अध्ययन करने के बाद उन्होंने इन परिभाषाओं को तीन भागों में विभक्त कर दिया। तो पहला जो है वो है हमारा सीखने की योग्यता के रूप में बुद्धि, यानी कि intelligence as an ability to learn. तो बुद्धि को सीखने की योग्यता मानने वाले विद्वानों के विचार इस प्रकार हैं। फर्स्ट है बकिंघम, यानी कि बकिंघम का कहना है कि बुद्धि जो है वो सीखने की योग्यता है, यानी कि हमारे अंदर सीखने की जितनी अधिक क्षमता है हमारे अंदर उतनी ही बुद्धि है, ये कहना है बकिंघम का। उसके बाद आते हैं हमारे डियरबॉर्न। डियरबॉर्न का कहना है कि बुद्धि सीखने अथवा अनुभव से लाभ उठाने की योग्यता है। ये भी लगभग वही बात कह रहे हैं कि बुद्धि सीखने और जो हमारा जो प्रीवियस जो हमारे एक्सपीरियंस रहे हैं उससे लाभ उठाने की हमारी योग्यता है। फिर आते हैं गाल्टन। गाल्टन के अनुसार बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है। तो ये ऑलमोस्ट सारी परिभाषाएं एक ही हैं, इसीलिए फ्रीमैन ने इनको एक ही भाग में रखा है, यानी कि सीखने की योग्यता के रूप में बुद्धि के में रखा है। उसके बाद हमारा आता है समायोजन करने की योग्यता के रूप में बुद्धि। तो विद्वान यह मानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति के लिए वातावरण से समायोजन करना आवश्यक होता है। तो बुद्धिमान व्यक्ति वातावरण से समायोजन करने में सफल होते हैं। ऐसा मत रखने वाले विद्वानों के विचार इस प्रकार हैं। तो सेकंड जो हमारा जो समायोजन करने की योग्यता के रूप में बुद्धि है, ये मनोवैज्ञानिक मानते हैं कि बुद्धिमान व्यक्ति वही है जो हर एक वातावरण में समायोजन कर ले जाए। तो स्टर्न उनका ये कहना था कि बुद्धि जीवन की नवीन समस्याओं के समायोजन की सामान्य योग्यता है, यानी कि हमारे जीवन में अगर नवीन नई नई जो समस्याएँ आती हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं, अगर हम उनको ठीक तरीके से उसमें हम समायोजित हो जाते हैं, ठीक तरीके से उनको हम सॉल्यूशन निकाल लेते हैं, तो हम बुद्धिमान हैं। और क्रूज के अनुसार बुद्धि नवीन तथा विभिन्न परिस्थितियों में भली प्रकार से समायोजन की योग्यता है। तो बात वही है, रहने और कहने का ढंग अलग-अलग है। तीसरा हमारा है अमूर्त चिंतन की योग्यता, यानी कि एबिलिटी फॉर एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग। तो कुछ विद्वान बुद्धि को अमूर्त चिंतन की योग्यता मानते हैं। अमूर्त चिंतन का मतलब ये होता है कि ऐसे लोग जिन्हें बुक्स पढ़ना या ज्ञान प्राप्त करना उन्हें बहुत अच्छा लगता है, उन लोगों को कहते हैं कि वो उनके अंदर अमूर्त बुद्धि है। तो स्पीयरमैन स्पीयरमैन का कहना था कि बुद्धि तर्कयुक्त चिंतन है, यानी कि जो जिनके अंदर अमूर्त चिंतन करते हैं, जिनके अंदर अमूर्त बुद्धि होती है, वो तर्कशील होते हैं। टर्मन के अनुसार अमूर्त विचारों के संबंध में सोचने की योग्यता ही बुद्धि है। हैनमैन के अनुसार बुद्धि में दो तत्व होते हैं, ज्ञान की क्षमता और निहित ज्ञान। रायबर्न के अनुसार बुद्धि वह शक्ति है जो हमको समस्याओं का समाधान करने और उद्देश्यों को प्राप्त करने की क्षमता देती है। यानी कि जितने भी मनोवैज्ञानिक हैं जो बुद्धि को अमूर्त चिंतन के रूप में स्वीकार करते हैं, उनका कहना यह है कि जो बुद्धि है वो तर्कयुक्त चिंतन है, या बुद्धि जो है वो ज्ञान प्राप्त करने की क्षमता, या उसमें जो हम जो निहित ज्ञान है वो बुद्धि है, और जो बुद्धि जो है वो समस्याओं को समाधान करने और जो हमारे जो उद्देश्य हैं, जिसके जो जिन उद्देश्यों को प्राप्त करने में जो हमें समस्याएँ आ रही हैं और उन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए हम अपनी बुद्धि द्वारा उसका जब हम समाधान निकालते हैं तो वो बुद्धि है, यानी कि वो हमारा अमूर्त चिंतन है। तो अभी तक जो हमने बुद्धि की परिभाषाएँ पढ़ी वो फ्रीमैन ने अलग अलग मनोवैज्ञानिकों द्वारा दी गई परिभाषाओं को तीन भागों में डिवाइड करके बताया। आगे ये जो परिभाषाएँ हैं इनको हम बुद्धि की व्यापक परिभाषाओं के अंतर्गत रखते हैं। तो फर्स्ट है मैकडूगल द्वारा कि बुद्धि अतीत अनुभवों के आधार पर जन्मजात प्रवृत्ति को सुधारने की योग्यता है। यानी कि अगर जन्म से हमारे अंदर, हमारे व्यक्तित्व में अगर कोई कमी है और उसको हम अपने एक्सपीरियंस के आधार पर अगर हम उस सुधार पाते हैं तो ये बुद्धि है, ऐसा मानना है मैकडूगल का। थॉर्नडाइक के अनुसार सत्य अथवा तथ्य के दृष्टिकोण से उत्तम प्रक्रियाओं की योग्यता ही बुद्धि है। फिर थर्स्टन के अनुसार, थर्स्टन ने जो है अपनी बुक में तेर बुद्धि को तेरह योग्यताओं को पुंज माना है, लेकिन उसमें से केवल सात को ही हम मेन मानते हैं। ज़्यादातर आप बुक्स में थर्स्टन द्वारा बुद्धि को सात योग्यताओं का पुंज कहा है, ऐसा ही लिखा देखेंगे। फर्स्ट है हमारा प्रेरणा शक्ति यानी कि स्पेशल एबिलिटी, दूसरा है हमारा संख्या गणना शक्ति यानी कि नॉर्मल नंबर एबिलिटी, फिर हमारा शाब्दिक शक्ति यानी कि वर्बल एबिलिटी, फिर हमारा वाक शक्ति यानी कि वर्ड फ्लुएंसी, फिर है हमारा स्मरण शक्ति यानी कि मेमोरी। इसके बाद हमारा आता है तर्क शक्ति। तर्क शक्ति में दोनों है हमारे आगमन और निगमन। फिर हमारा आता है पर्यवेक्षण यानी कि परसेप्चुअल स्पीड। इसके बाद हमारे आते हैं बुद्धि के प्रकार यानी कि टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस। तो मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक के अनुसार बुद्धि के तीन प्रकार हैं। तो थॉर्नडाइक ने बुद्धि के हमें कितने प्रकार बताए हैं? तीन प्रकार। फर्स्ट है हमारा सामाजिक बुद्धि, यानी कि सामाजिक बुद्धि से अभिप्राय मनुष्य की वह योग्यता है जो समाज में समायोजन की क्षमता उत्पन्न करती है। और जिन बालकों में सामाजिक बुद्धि की अधिकता होती है वे परिवार के सदस्यों, हम उम्र दोस्तों के साथ सामंजस्य कायम कर लेते हैं और इनमें व्यवहार कुशलता के साथ व्यक्तित्व तथा चरित्र के गुण विद्यमान होते हैं। स्वभाव, मनःस्थिति, मनोवृत्ति, ईमानदारी, निर्णय, हास्य आदि सामाजिक बुद्धि के परिचायक है। तो जिन लोगों में, जिन लोगों की सामाजिक बुद्धि होती है, वो लोग समाज में अच्छी तरीके से समायोजन कर लेते हैं। किसी भी प्रकार के वातावरण में उन, वो समायोजन करने की क्षमता अन्य लोगों की अपेक्षा ज़्यादा रखते हैं। और ऐसे लोग जो उनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं, चाहे दोस्त हों, उनसे अच्छी तरीके से वो अब सामंजस्य स्थापित कर लेते हैं और इनमें व्यवहार कुशलता बहुत अच्छी पाई जाती है, जिससे इनके इनके अंदर जो इनकी जो मनोवृत्ति है, ईमानदारी है या इनकी निर्णय लेने की क्षमता है, ये सब भी हमारे किसमें आते हैं, ये हमारी सामाजिक बुद्धि के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद हमारी आती है मूर्त बुद्धि। मूर्त बुद्धि के अंतर्गत मूर्त बुद्धि को हम स्थूल या गामक या यांत्रिक बुद्धि के नाम से भी जाना जाता है। इसका संबंध यंत्रों और मशीनों से होता है और जिस व्यक्ति में यह बुद्धि होती है वह यंत्रों और मशीनों के कार्य में विशेष रुचि लेता है। अतः इस बुद्धि की व्यक्ति अच्छे कारीगर, मैकेनिक, इंजीनियर, औद्योगिक कार्यकर्ता आदि होते हैं। तो जिन लोगों के अंदर मूर्त बुद्धि होती है उन लोगों को मशीनों से बहुत अधिक लगाव होता है और ये मशीनों के कार्य में, यंत्रों के कार्य में अधिक रुचि लेते हैं। इसलिए इस बुद्धि जे इस तरीके की बुद्धि जिस भी व्यक्ति में होती है वह या तो अच्छा कारीगर होता है या मैकेनिक या इंजीनियर या फिर आप औद्योगिक कार्यकर्ता भी होते हैं। उसके बाद हमारा आता है कि उपकरणों और मशीनों के प्रयोग में मूर्त बुद्धि की आवश्यकता होती है और मूर्त बुद्धि प्राप्त व्यक्ति भौतिकवादी, व्यापारी एवं मूर्त समस्याओं का शीघ्र समाधान कर लेने वाले होते हैं। उसके बाद हमारा आता है अमूर्त बुद्धि यानी कि एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस। तो अमूर्त बुद्धि का तात्पर्य जो है वो शाब्दिक तथा गणितीय संकेतों को समझने व प्रयोग करने की योग्यता है। ज्ञानोपार्जन के प्रति रुझान, पढ़ने लिखने तथा तार्किक चिंतन में अमूर्त बुद्धि की आवश्यकता पड़ती है। सीधे शब्दों में अगर कहा जाए तो जो जिन लोगों में अमूर्त बुद्धि होती है उन्हें पढ़ने लिखने का, किताब पढ़ने का या ज्ञान अर्जित करने का बहुत अत्यधिक शौक होता है। और ऐसे लोग ज़्यादातर साहित्यकार, कवि, वैज्ञानिक या कलाकार, चिंतक, चित्रकार, डॉक्टर, शिक्षक या दार्शनिक बनते हैं। उसके बाद हमारा आता है बुद्धि परीक्षण। बुद्धि परीक्षण में हमारे क्या है, ड्राइवर के अनुसार बुद्धि परीक्षा किसी प्रकार का कार्य या समस्या होती है जिसकी सहायता से एक व्यक्ति के मानसिक विकास का अनुमान लगाया जा सकता है, यह मापन किया जा सकता है। यानी कि इनका कहना है कि जो बुद्धि परीक्षा होती है वो इस आ, किसी आ, वो या तो एक कोई कार्य होती है या आ, कोई उनको प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए दी जाती है, जिस जिसकी सहायता से जिस व्यक्ति की परीक्षा हो रही है उसका प, इस बात का पता लगाया जा सकता है कि उसका मानसिक विकास कितना है और उसका आईक्यू भी नापा जा सकता है। तो बुद्धि परीक्षण का जो हमारा इतिहास रहा है वो है कि हमारे यहाँ भारत में ऋषियों मुनियों का शास्त्रार्थ जो आ, हम हमने सुना हुआ है। यक्ष और युधिष्ठिर संवाद, नालंदा और तक्षशिला विश्वविद्यालय में बुद्धि परीक्षण की व्यवस्थित रूप देखने को मिलते हैं। इसके बाद आधुनिक काल में यूरोप में सन अठारह सौ उन्यासी में जर्मन विद्वान वुंट ने मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला की नींव रखी। तो आज के टाइम में सबसे पहले यूरोप में जो जर्मन वैज्ञानिक थे वुंट ने, उन्होंने ही मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला की प्रयोगशाला की नींव रखी थी, जिसमें वैज्ञानिक तरीके से बुद्धि परीक्षण किया जाता था। और फ्रांसीसी मनोवैज्ञानिक बिने एवं यूएसए के वैज्ञानिक थॉर्नडाइक एवं टर्मन ने महत्वपूर्ण कार्य किया। इस क्षेत्र में सर्वाधिक मान्यता बिने को मिली। मतलब कार्य तो बुद्धि परीक्षणों में बिने ने और थॉर्नडाइक ने, टर्मन ने, बहुत सारे वैज्ञानिकों ने किया, लेकिन सब जो सबसे ज़्यादा जिनके परीक्षणों को मान्यता मिली वो बिने थे। और इन्होंने सन 1905 में मनोवैज्ञानिक साइमन के सहयोग से विभिन्न उम्र के बालकों की बुद्धि परीक्षण के लिए प्रश्नावली का निर्माण किया। बिने ने 1905 में एक और जो हमारे मनोवैज्ञानिक थे साइमन, उनके साथ मिलकर जो अलग अलग उम्र के जो बच्चे थे उनके लिए उन्होंने बुद्धि परीक्षण की एक प्रश्नावली का निर्माण किया, जिसे आज हम किसके नाम से जानते हैं, इसे हम बिने साइमन बुद्धि मापन कहते हैं। ठीक है, उसके बाद हमारा आता है यूएसए के मनोवैज्ञानिक टर्मन ने इस मापक में संशोधन करके, यानी कि जो बिने साइमन का जो बुद्धि बुद्धि मापन था उसमें जो हमारे यूएसए के जो मनोवैज्ञानिक थे टर्मन ने उसमें कुछ संशोधन किया और इन्होंने नाम रखा स्टैनफोर्ड बिन स्केल। उसके बाद उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में टर्मन ने मेरिल के साथ, यानी कि एक और जो मनोवैज्ञानिक थे टर्मन ने इनके साथ मिलकर क्या किया, एक और बदलाव लाकर इसको टर्मन मेरिल स्केल रख दिया, जो आधुनिक बुद्धि परीक्षण का आधार बना हुआ है। यानी कि जो आजकल जो बुद्धि परीक्षण होते हैं वो टर्मन मेरिल स्केल के नाम पर ही होते हैं। बुद्धि परीक्षणों के प्रकार क्या होते हैं? फर्स्ट हमारा परीक्षार्थियों की संख्या के आधार पर, यानी कि व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण, यानी कि एक व्यक्ति का परीक्षण होता है तो उसको हम व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण कहते हैं। सामूहिक बुद्धि परीक्षण में कई व्यक्तियों का एक साथ बुद्धि परीक्षण होता है। दूसरा हमारा परीक्षणों के प्रस्तुतिकरण के स्वरूप के आधार पर शाब्दिक बुद्धि परीक्षण, इसके अंदर कॉपी पेंसिल लेकर जो टेस्ट लिया जाता है उसको हम शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण के अंदर हमें वस्तुओं कॉपी पेंसिल नहीं, लेकिन कुछ वस्तुओं के आधार पर या चित्र के आधार पर जो बुद्धि परीक्षण होता है उसको हम अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण कहते हैं। उसके बाद हमारा आता है व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण, यानी कि इंडिविजुअल इंटेलिजेंस टेस्ट। तो जो व्यक्तिगत परीक्षण है उनमें से जो जो हमारे प्रमुख है वो इतने हैं। ये पहला है हमारा स्टैनफोर्ड बिने बुद्धि परीक्षण, दूसरा हमारा वेशलर बुद्धि परीक्षण, तीसरा हमारा पिंटर पैटर्सनल परफॉर्मेंस स्केल, चौथा हमारा मेरिल पामर ब्लॉक बिल्डिंग परीक्षण, उसके बाद हमारा गुड एन एफ ड्रॉइमैन परीक्षण और एक और पोर्टियस भूल भुलैया परीक्षण। तो ये परीक्षण अलग अलग तरीके के हैं, ये सब व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण के अंतर्गत ही आते हैं। उसके बाद हमारा आता है व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण की विशेषताएं। तो जो हमारी व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण है उनमें क्या है कि परीक्षक और परीक्षार्थी के मध्य प्रेमपूर्ण समायोजन होने के कारण बालक के व्यवहार का गठन व गूढ़ अध्ययन सहजतापूर्वक संभव हो जाता है। तो क्योंकि व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण में क्या होता है कि एक ही व्यक्ति का परीक्षण हो रहा है, इसीलिए जो परीक्षक होता है और जो परीक्षण और जो परीक्षार्थी होता है उनका जो आपस में जो समायोजन इस प्रकार का हो जाता है कि वो अच्छ, अच्छी तरीके से वो बालक का जो व्यवहार है उसका गठन कर सकता है और उस बालक के व्यवहार का अच्छी तरीके से अध्ययन भी कर सकता है। और फिर प्रशिक्षित परीक्षक द्वारा संपादित किए जाने के कारण इसकी विश्वसनीयता व वैधता अधिक होती है। तो जो परीक्षक होते हैं वो पहले से ही प्रशिक्षित होते हैं, उनके द्वारा ही ये जो व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण है वो लिया जाता है, इसीलिए इसकी जो विश्वसनीयता और वैधता है वो अधिक होती है। उसके बाद हमारा आता है परीक्षार्थी द्वारा धोखाधड़ी की संभावना अल्प रहती है, क्योंकि ये व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण है तो एक बार में केवल एक व्यक्ति का ही परीक्षण होता है, इसीलिए इसमें धोखाधड़ी की संभावना कम रहती है। उसके बाद आता है हमारा इसमें शाब्दिक एवं अशाब्दिक प्रश्न सम्मिलित होने से परीक्षक के साक्षात अवलोकन के कारण इससे परीक्षार्थी की कार्यप्रणाली, सामाजिक और संवेगात्मक पक्षों, व्यक्तित्व के गुणात्मक पहलुओं को भी अग, अगले किया जा सकता है। यानी कि कहने का मतलब यह है जो व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण होता है इसमें शाब्दिक और अशाब्दिक दोनों ही परीक्षण शामिल होते हैं, जिससे कि परीक्षार्थी जो परीक्षार्थी है उसके जो कार्य करने का जो उसका पैटर्न है या उसका सामाजिक जो उसके सोचने का पैटर्न है या संवेगात्मक यानी कि उसकी जो इमो जो इमोशनल जो इंटेलिजेंस है इसके बारे में आराम से उसको अलग अलग डिफाइन किया जा सकता है। उसके बाद हमारा आता है यह शैक्षिक व व्यावसायिक निर्देशन, मानसिक चिकित्सा एवं कम उम्र के बच्चों, पिछड़े व अल्प बुद्धि के बालकों के परीक्षण में लाभदायक है, क्योंकि ये व्यक्तिगत परीक्षण है इसीलिए ये आराम से ये जो जिन लोगों को शैक्षिक रूप से या व्यावसायिक रूप से जो निर्देशन चाहिए होता है या जिन जिन लोगों को मानसिक चिकित्सा की आवश्यकता होती है या छोटे बच्चे हैं या पिछड़े या अल्प बुद्धि के बालक हैं, इनको इन इस परीक्षण से अधिक लाभ होता है।
उसके बाद हमारा आता है व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण की सीमाएँ। उसमें है कि प्रशिक्षित शिक्षणकर्ता के द्वारा एक समय में मात्र एक ही व्यक्ति पर प्रशासित होने के कारण ये समय, धन व मानव श्रम की दृष्टि से अधिक खर्चीले होते हैं। अब इसकी सीमाएँ भी हैं क्योंकि ये जो परीक्षण जो है वो एक ही बार में एक ही व्यक्ति का होता है, तो ये समय और धन और मानव श्रम की दृष्टि से अधिक खर्चीले होते हैं, विशेषकर जब बड़े समूहों के लिए प्रयुक्त होते हैं। अगर बहुत बड़ा समूह है और एक एक व्यक्ति का हम अलग से परीक्षण करेंगे तो उसमें हमारा समय भी जाएगा, धन का भी अधिक व्यय है और मानव श्रम भी, भी अधिक होता है। उसके बाद इसमें अंकन की विश्वसनीयता अल्प होती है। उसके बाद हमारा आता है सामूहिक बुद्धि परीक्षण यानी कि ग्रुप इंटेलिजेंस टेस्ट। तो जब एक समय में अनेक व्यक्तियों की एक साथ बुद्धि परीक्षा होती है तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम सामूहिक बुद्धि परीक्षण कहते हैं। तो सामूहिक बुद्धि परीक्षण में क्या होता है कि कई लोगों का एक साथ ही बुद्धि परीक्षण किया जाता है। और ये कब हमारा प्रारंभ हुआ? ये प्रारंभ हमारा हुआ था प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, जब अमेरिका में बड़े पैमाने पर सैनिकों के बौद्धिक क्षमता के आकलन हो रहा था, उस समय इसका प्रारंभ हुआ। और ये परीक्षण भी हमारा शाब्दिक और अशाब्दिक दो प्रकार का हो सकता है। जैसे व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण भी हमारा दो तरीके का था, शाब्दिक भी और अशाब्दिक भी। इसी प्रकार सामूहिक बुद्धि परीक्षण भी हमारा शाब्दिक या अशाब्दिक हो सकता है। तो जो हमारे कुछ जो प्रमुख सामूहिक बुद्धि परीक्षण हैं वो है आर्मी अल्फा परीक्षण, बर्ड सामूहिक बुद्धि परीक्षण, जलोटा बुद्धि परीक्षण और कैटल कल्चर फ्री परीक्षण। जो जलोटा बुद्धि परीक्षण है ये इंडियन है। इसके बाद हमारा आता है आर्मी बीटा परीक्षण। सामूहिक बुद्धि परीक्षण की विशेषताएं क्या हैं कि इसका निर्माण और मानकीकरण सरलता से किया जा सकता है। सरलता से मतलब इसमें आराम से कई लोगों का एक साथ ही बुद्धि परीक्षण होता है, इसीलिए इसका निर्माण आसान रहता है और इसका मानकीकरण भी आराम से सरलता से हो जाता है। इसका प्रशासन करना भी सरल होता है। प्रशासन के लिए विशेषज्ञ आवश्यक नहीं होते हैं। इसका प्रशासन एक समय में बड़े समूह पर एक साथ किया जा सकता है। यह कम व्यय साध्य होते हैं, इसमें खर्चा कम आता है। व्यक्तियों के चयन तथा वर्गीकरण में विशेष सहायक होते हैं। तो अब सामूहिक बुद्धि परीक्षण की कुछ सीमाएं भी हैं। उसमें है कि इसमें परीक्षक एवं छात्र के मध्य सीधे संबंध का अभाव होता है, इसीलिए उनके बौद्धिक व्यवहारों का गूढ़ अध्ययन नहीं किया जा सकता। अब जैसे व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण में क्या था कि एक ही परीक्षार्थी था, तो इसीलिए परीक्षक को आसानी से उसके व्यवहार का वो अध्ययन कर पा रहा था। लेकिन सामूहिक बुद्धि परीक्षण में कई लोगों का एक साथ परीक्षण होने की वजह से परीक्षक और छात्रों के मध्य सीधा संबंध तो होता नहीं है, इसीलिए उनका जो बौद्धिक व्यवहारों का जो गूढ़ अध्ययन है वो इसमें नहीं किया जा सकता। इसमें धोखाधड़ी की भी संभावना अधिक होती है और इसकी विश्वसनीयता तथा वैधता प्राय फौर होती है।
उसके बाद हमारा आता है शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। तो जिन परीक्षणों में भाषा युक्त समस्याएं प्रस्तुत की जाती हैं उसे शाब्दिक परीक्षण कहा जाता है। यह सामान्यतः कागज पेंसिल परीक्षण के रूप में होता है। इस प्रकार के परीक्षण हैं। तो शाब्दिक बुद्धि परीक्षण जो होते हैं वो कॉपी पेंसिल पर होते हैं, वो एक तरीके से टेस्ट सीरीज टाइप होती है। इसमें हमारा टंडन व मेहता बुद्धि परीक्षण है, बिने सामान्य बुद्धि परीक्षण है। इनकी जो विशेषताएं हैं, इनकी वैधता विश्वसनीयता अधिक होती है और इनका प्रशासन अधिक सरल एवं सुगम होता है। इनका अंकन जो है वो वस्तुनिष्ठ होता है। ये कम व्यय साध्य होते हैं, यानी कि इसमें खर्चा कम आता है, और व्यक्तिगत और सामूहिक दोनों ही होते हैं। इनकी कुछ सीमाएं भी हैं कि यह मात्र शिक्षित व्यक्तियों पर ही प्रकाशित किया जा सकता है, क्योंकि एक तरीके से टेस्ट सीरीज होती है, कॉपी पेंसिल वाला काम है, तो जो व्यक्ति एजुकेटेड है उन्हीं के उन्हीं पर ये लागू हो सकता है। और इसका क्षेत्र भाषा के प्रयोग के कारण अत्यधिक संकुचित है, यानी कि अगर कोई टेस्ट एक भाषा में है और बाई चांस अगर कोई व्यक्ति उस भाषा को नहीं जानता तो वो इस प्रकार के टेस्ट में भाग नहीं ले सकता है, ठीक है। उसके बाद ये ये जो छोटे बच्चे हैं या शिक्षित व्यक्तियों के लिए इनका कोई महत्व नहीं होता और इनके निर्माण हेतु अनुभवी एवं प्रशिक्षित व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। उसके बाद हमारा आता है अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण, यानी कि नॉन वर्बल इंटेलिजेंस। तो अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण में शब्दों एवं भाषा के स्थान पर चित्रों व अन्य स्थूल वस्तुओं के माध्यम से छात्र के सामने समस्याएं प्रस्तुत की जाती हैं। यह परीक्षण पेपर पेंसिल परीक्षण या निष्पादन परीक्षण के रूप में होता है। यानी कि जो अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण है इसमें टेस्ट सीरीज नहीं होती, इसमें कॉपी पेंसिल का काम नहीं होता, इसमें आ, हमें कुछ चीज़ें दी जाएंगी या हमारे सामने कुछ चित्र रख दिया जाएगा, उसके हिसाब से हमारा बुद्धि परीक्षण होता है। इसमें जो हमारे जो महत्वपूर्ण अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण है उसमें हमारा फर्स्ट है रेविन की प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स कागज़ कलम प्रकार, दूसरा हमारा भाटिया बैटरी। जो भाटिया बैटरी जो निष्पा निष्पादन अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण है वो हमारा इंडियन है। उसके बाद हमारा आता है विशेषताएं। तो जो अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण है ये अधिक वैध एवं विश्वसनीय होता है और ये व्यक्तिगत एवं सामूहिक दोनों रूप में प्रशासित किए जा सकते हैं। और ये छोटे बच्चों, क्योंकि इसमें पढ़ने लिखने की तो आवश्यकता होती नहीं है, अनपढ़ व्यक्ति और अन्य भाषा जानने वाले व्यक्तियों के लिए सफलतापूर्वक किया जा सकता है। अब इसकी कुछ सीमाएं भी हैं कि इसका निर्माण एवं मानकीकरण जटिल होता है, क्योंकि इसमें वस्तुओं की आवश्यकता होती है, चित्रों की आवश्यकता होती है, इसीलिए इसका मानकीकरण और इसका निर्माण थोड़ा कठिन हो जाता है। वे ये इसमें खर्चा भी होता है। ये प्रशिक्षित एवं कुशल व्यक्तियों द्वारा ही प्रशासित किया जा सकता है और इसका अंकन वस्तुनिष्ठ रूप से करने में बहुत कठिनाई होती है।
उसके बाद हमारा आता है बुद्धि परीक्षणों के उपयोग, यानी कि यूज्ड ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट। तो शैक्षिक उपयोग क्या है हमारे? तो संभवतः बुद्धि परीक्षणों का सर्वाधिक उपयोग शैक्षिक क्षेत्र में किया जाता है। जो बुद्धि जो परीक्षण है ज़्यादातर वो शैक्षिक उपयोग के लिए ही प्रयोग में लाए जाते हैं। शिक्षा प्राप्त करने में छात्रों की सफलता का पूर्व कथन करने, उनका समायोजन करने तथा उन्हें सफलता के नवीन आयाम प्रदान करने के लिए शिक्षा संस्थाओं में कार्यरत अध्यापकगण, प्रधानाचार्य तथा शिक्षा शास्त्री, प्रशासक वर्ग तथा अनुसंधानकर्ता बुद्धि परीक्षण का व्यापक ढंग से उपयोग करते हैं। और बुद्धि परीक्षण के निम्नलिखित शैक्षिक उपयोग हैं। पहला है हमारा विद्यार्थियों के लिए कोर्स चुनाव का आधार बुद्धि परीक्षण है, यानी कि अगर कोई विद्यार्थी टेक्निकल कोर्स लेना चाहता है तो अगर बुद्धि परीक्षण के आधार पर अगर उसका जो आईक्यू लेवल अगर वो इतना आता है, यानी कि 114 अंक आता है, तो वो आराम से टेक्निकल कोर्स ले सकता है। साइंटिस्ट के लिए जो आईक्यू लेवल है वो 108 है, एजुकेशनल कोर्स के लिए 106 है, कॉमर्स के लिए 104 है। वहीं क्राफ्ट्समैनशिप यानी कि जो हमारा शिल्पकारी है, दस्तकारी है, इसके लिए जो हमारा जो बुद्धि अंक है यानी कि जो आईक्यू है वो हमारा कितना है, वह है हमारा 102। उसके बाद अच्छे स्कूलों में दाखिले के लिए विद्यार्थियों को चुनाव बुद्धि परीक्षण द्वारा ही होता है। जो हमारे जो स्टैंडर्ड जो स्कूल्स जो होते हैं वो बुद्धि परीक्षण यानी कि टेस्ट के आधार पर ही बच्चों को लेते हैं और बुद्धि परीक्षणों के आधार पर ही प्रतिभाशाली बालक से लेकर मंद बुद्धि वाले बालकों का चुनाव होता है। जो हमारा जो आईक्यू लेवल जो टेस्ट होता है उसके द्वारा ही हम ये बता पाते हैं कि कोई किसी कोई कि कोई बच्चा प्रतिभाशाली है या कोई बच्चा मंद बुद्धि बालक है। उसके बाद पिछड़े, कदाचार या समस्यापूर्ण व्यवहार वाले बालकों का पता भी बुद्धि परीक्षणों द्वारा ही लगाया जाता है। उच्च तथा योग्य बच्चों को बुद्धि परीक्षण के आधार पर ही हम स्कॉलरशिप देते हैं, क्योंकि जो छात्रवृत्ति के लिए जो टेस्ट वगैरह होता है उसी के द्वारा ही हमें पता लगता है कि कौन बच्चा छात्रवृत्ति के लायक है। विद्यार्थियों की पदोन्नति के लिए बुद्धि परीक्षण का प्रयोग किया जाता है। बुद्धि परीक्षण द्वारा सफलता की भविष्यवाणी भी की जा सकती है और बुद्धि परीक्षण द्वारा अध्यापक के कार्य का अनुमान लगाया जा सकता है। शैक्षिक विधियों एवं साधनों का मूल्यांकन भी बुद्धि परीक्षण द्वारा होता है और बुद्धि परीक्षणों के आधार पर शैक्षिक निर्देशन दिया जा सकता है। तो आज के लिए इतना ही। कल मैं आपके जो हमारा समावेशी शिक्षा वाला जो पेपर थर्ड है उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन लेकर आऊँगी। धन्यवाद।